एक बुढ़िया जंगल में अकेली रहती थी। वह जंगल के पास एक छोटे से गांव में अपना छोटा सा घर बनाकर रहती थी। वह बहुत ही धैर्यशील और मेहनती थी। उसके आसपास के लोग उसे दादी जी कहते थे। वह अपने घर के सामने एक छोटे से पेड़ पर अपना घर सजाकर रहती थी। एक दिन बुढ़िया ने देखा कि एक प्यारा सा पक्षी उस पेड़ के ऊपर अपने घर बना रहा है। दादी जी ने देखा कि पक्षी अपने पंखों से धीरे धीरे अपने घर की डिजाइन बना रहा था। पक्षी बहुत ध्यान से और मेहनत से काम कर रहा था। दादी जी ने पक्षी से पूछा, बच्चे, तुम इतने मेहनत से घर क्यों बना रहे हो? पक्षी ने उत्साह से उत्तर दिया, दादी जी, मैं अपने परिवार के लिए एक सुरक्षित और सुंदर घर बना रहा हूँ। ये घर मुझे बारिश, तूफान और खतरनाक जानवरों से बचाएगा। दादी जी ने प्यार से कहा, बहुत अच्छा मेरे बच्चे, मेहनत और समर्पण से किया गया हर काम सफल होता है। पक्षी ने धीरे धीरे अपना घर बनाया और जल्द ही उसका घर पूरा हो गया। दादी जी और पक्षी ने साथ में उस घर को देखा और दादी जी ने पक्षी को गले लगाया। बच्चे, जीवन में हमें सब कुछ मिल सकता है अगर हम मेहनत से प्रयास करें। सपने देखने और उन्हें पूरा करने की कला हमें धैर्य और समर्पण से सिखाती है।